फिर से स्वागत है आपका बिहार बोर्ड का ऑफिशियल चैनल में। जी हाँ दोस्तों, यानी आज हम लोग कवर करेंगे class 12th history model paper जो आपके बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए महत्वपूर्ण होंगे। अगर आप इस मॉडल पेपर में 50% सॉल्यूशन कर लेते हैं तो आप समझ जाएं कि आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे से अच्छे यानी स्कोर करने वाले हैं, क्योंकि इस मॉडल पेपर में सारे ncert क्वेश्चन को सिलेक्ट किया गया है जो आपके बोर्ड परीक्षा में सारे ncert क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो आप इस मॉडल पेपर को कैसे प्राप्त करें इसके बारे में हम वीडियो में लास्ट में आपको हम बताएंगे कि इसको कैसे प्राप्त करना है। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए आपको क्या कह रहा है कि इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2021, ठीक है, मॉडल पे मॉडल सेट 1। तो इसी प्रकार हम लोग यानी 5 मॉडल सेट यानी कवर करने वाले हैं। तो आज हम लोग सेट नंबर यानी फर्स्ट लेके आए हैं। उसके बाद आप यहाँ टाइम देख लीजिए, टाइम आपका 3 घंटा 15 मिनट का होगा, फुल मार्क्स 100 मार्क्स का होगा, ठीक है। चलिए वो निर्देश वगैरह के बारे में तो आप जानते ही होंगे, तो हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे यहाँ हम लोग क्वेश्चन में डायरेक्ट आते हैं। तो क्वेश्चन आपका सबसे फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है, इसको ध्यान से आप देखिएगा। क्या है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे, यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे। आपको चार ऑप्शन इसमें से देखने को मिलेंगे। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा सो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है। तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, इसमें से आपको राइट ऑप्शन चूज करना है। तो हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर था तो उसको, उसको वो कौन है, यानी मोहनजोदड़ो है। Will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग कवर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था। तो आपको इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला ऑप्शन में दिया हुआ है यानी अशोक दिया हुआ है, दूसरा में यानी कुणाल दिया हुआ है, तीसरा में संप्रति और चौथा में आपका वीर दिया हुआ है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी वीर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। क्या कह रहा है कि मौर्य वंश का टकसाला का प्रधान कौन था। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें से जो आपका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पनाध्यक्ष। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। क्या कह रहा है इसमें से, अशोक का व्यक्तिगत धर्म क्या था। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन इसमें भी देखने को मिलेंगे। पहला जो ऑप्शन में आपका दिया हुआ है यानी बौद्ध धर्म दिया हुआ है, दूसरा में आपका शैव धर्म दिया हुआ और तीसरा में आपका वैष्णव धर्म और चौथा में आपका जैन धर्म दिया हुआ है। तो इसमें से आपका जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या यानी क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बौद्ध धर्म इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। क्या कह रहा है कि जीविक ने वेद की शिक्षा कहाँ से पाई। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसमें से आपको राइट ऑप्शन चूज करना है। तो इसमें छठा नंबर का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, नहीं तक्षशिला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसमें ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप कि किस अभिलेख से सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी एरन, ठीक है, will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि अर्थशास्त्र में कितना अपर कर का उल्लेख मिलता है। थोड़ा सा टाइपिंग में इसमें मिस हो गया है, इसलिए इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो यहाँ हम लोग देखते हैं चार ऑप्शन इसमें से देखने को मिलेंगे। इसमें जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी आठ नंबर क्वेश्चन का आपका will be the right answer क्या हो जाएगा, यानी डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी आठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहा है कि इसमें महाभारत किसने लिखा, तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी वेद व्यास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग फिर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि भीम की पत्नी थी, यानी भीम का जो पत्नी था यानी कौन था। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी द्रौपदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, दुर्योधन की माँ थी, यानी इसमें से दुर्योधन की माँ कौन थी। तो ये जो आपको यानी चार ऑप्शन मिलेंगे इसमें से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी गंधारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बैल वहाँ का सबसे यानी प्रमुख पशु था। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहा है कि चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसमें से आपका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कनिष्क। ठीक है, चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ऋग्वेद आर्यों के युद्ध देवता कौन थे। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी इंद्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहा है इसमें से कि ऋग्वेद मई मंडलों की संख्या कितनी है। ऋग्वेद मई मंडलों की संख्या कितनी है। फिफ्टीन नंबर का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी दस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि मनसबदारी व्यवस्था किस शासक के द्वारा शुरू की गई थी। इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसमें से राइट ऑप्शन चूज करना है आपका। तो इसमें सोलह नंबर का जो आपका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी Akbar will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अबुल फजल कृत आईने अकबरी में किस आ, किसका वर्णन है। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला ऑप्शन में आपका बाबर दिया हुआ है, दूसरा में अकबर दिया हुआ है, तीसरा में जहांगीर, चौथा में आपका शाहजहां दिया हुआ है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या यानी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अकबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जिसमें से अठारह क्वेश्चन यानी इसमें ध्यान से देखिएगा अठारह क्वेश्चन को आप कि जजिया समाप्त किस मुगल शासक ने किया था। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा यानी will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, ढाई दिन का झोपड़ा क्या था, यानी ढाई दिन का झोपड़ा क्या था। तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें से चार ऑप्शन, पहला ऑप्शन में आपका घर दिया हुआ है, दूसरा में आपका मंदिर दिया हुआ है और तीसरा में आपका क्या दिया हुआ है यानी मस्जिद दिया हुआ है और चौथा में आपका मकबरा दिया हुआ है। तो इसका जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा कि जजिया किससे लिया जाता था। तो इसमें से चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से, तो राइट जो आंसर हो जाएगा तो आपका will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी यानी जिम्मियों से लिया जाता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। इसमें से कबीर शिष्य थे, यानी कबीर जो इसमें से यानी किसके शिष्य थे, तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी रामानुज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, भारत में चिश्ती सिलसिला के संस्थापक कौन थे। इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ आपका निजामुद्दीन औलिया दिया हुआ फर्स्ट ऑप्शन में, और दूसरा में आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और बाबर फरीद, और ऑप्शन नंबर डी में क्या दिया हुआ है नसीरुद्दीन क्या है चिराग ए दिल्ली। ठीक है, तो इसमें से राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा आपका इसका, यानी क्या हो जाएगा यानी बी इसका will be the right answer हो जाएगा, नहीं बी नहीं होगा सॉरी आपका, यानी हाँ B will be the right answer हो जाएगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, इसमें से बंगाल के प्रसिद्ध संत कौन थे, तो आप इसमें से यानी चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो इसका राइट आंसर आपको चूज करना है। तो इसमें क्या है Chaitanya Mahaprabhu will be the right answer इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को आप, इब्न बतूता ने भारत की यात्रा किस शताब्दी में की, तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा यानी डी इसका will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, 15 यानी 25 क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीका यात्रा यानी यात्रा आया, भारत आया। ठीक है, तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसमें से राइट जो आंसर हो जाएगा 25 का will be the right answer, इनमें से क्या हो जाएगा यानी डी यानी कोई नहीं होगा, will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन में कि किस विदेशी यात्रा ने पुरानों, पुराणों का अध्ययन किया, यानी किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी Alberuni will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि अंग्रेज, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित किया था। इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपका 27 का जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सूरत में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि डलहौजी ने विवाह को मान्यता कब दी? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। 28 का जो राइट जो आंसर हो जाएगा आपका will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर आपका डी इसका will be the right answer हो जाएगा, यानी 1855 में इसको यानी मान्यता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, दक्कन दंगा आयोग का गठन कब किया गया था? यानी आपको इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। दक्कन दंगा आयोग का गठन कब हुआ? तो 29 का आपका जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी 1875 इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, पटना में अठारह सत्तावन का क्रांति किसने किया? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो इसमें क्या हो जाएगा, will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कुंवर कुंवर सिंह, क्योंकि बिहार के क्या थे ये, बिहार के मतलब जो अठारह पटना अठारह सत्तावन का क्रांति जो किया गया था तो वो बिहार से यानी कौन थे, यानी कुंवर सिंह थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। तो अठारह सत्तावन के विद्रोह का मैं अठारह सत्तावन के विद्रोह के बिहार के नेता वीर कुंवर सिंह कहाँ के जमींदार थे? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जगदीशपुर के थे। ठीक है, चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। गाइज अगर इस प्रकार के अगर आप मॉडल पेपर यानी और पढ़ना चाहते हैं अगर इस चैनल के माध्यम से, तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी, यानी इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर क्या हो जाएगा, यानी 1911 इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer अठारह सौ पचासी इसका ऑप्शन नंबर ख यानी will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, काला कानून किसे कहा गया? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर जाएगा तो will be the right answer option number क will be the right answer हो जाएगा। गाइस अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा। इसमें से असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑप्शन में आपका 1920 दिया हुआ है, दूसरा में यानी 1922, तीसरा में 1930 और चौथा में आपका 1942 दिया हुआ है। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या यानी असहयोग जो आंदोलन हुआ था यानी 1920 में हुआ था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुआ था, यानी चार ऑप्शन इसमें से देखने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number ख will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। बिहार के चंपारण सत्याग्रह कब हुआ? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है। बिहार में जो चंपारण सत्याग्रह हुआ था यानी 1917 में हुआ था, will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी ख इसका राइट आंसर हो जाएगा 1930 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग फिर देखते हैं। पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number कब इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है इसमें से, यानी भारत विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो आपके सामने यानी चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number घ इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी सी राजगोपालचारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है, इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C D इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी संविधान में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, भारत का नेपोलियन किस शासक को कहा जाता है? तो इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number ख इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी समुद्रगुप्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। महाभारत किसने लिखा? चार ऑप्शन इसमें से देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका will be the right answer हो जाएगा यानी वेदव्यास ऑप्शन नंबर को इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। इस क्वेश्चन में अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। अर्थशास्त्र के जो लेखक है वो कौटिल्य ऑप्शन नंबर घ इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। इसमें से क्या कह रहा है कि पुराणों की संख्या कितनी है? ये तो इसमें से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। पुराणों की संख्या जो है वो अठारह है, यानी will be the right answer option number ख इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। इब्न बतूता किस देश के निवासी थे? तो इब्न बतूता यानी जो किस देश के निवासी थे, तो इसका आपको यानी चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number ख इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी मोरक्को। तो ये देखिए आपको यानी 60 ऑब्जेक्टिव इसमें क्वेश्चन दिया हुआ था, लेकिन आपको 50 क्वेश्चन ही यानी आपको बोर्ड एग्जाम में यानी जवाब देना है। लेकिन हम यहाँ सारे क्वेश्चन का जवाब देंगे क्योंकि हम लोग 60 क्वेश्चन को यानी कवर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया, कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number घ इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कुतुबुद्दीन ऐबक। तो अगर गाइज इस प्रकार के अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किसमें, किसके समय में हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख इसका, यानी स्थापत्य कला का जो सबसे विकास हुआ था यानी शाहजहां के काल में, तो ऑप्शन नंबर घ इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? यानी तलवंडी में जो इसका किस प्रसिद्ध का जन्म हुआ था, यानी गुरु नानक का हुआ था। ऑप्शन नंबर ग इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अकबर का संरक्षक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बैरम खां अकबर का संरक्षक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आईन अकबरी किसने लिखा? तो यानी आईन अकबरी जो लिखा है यानी अबुल फजल लिखा है, तो ऑप्शन नंबर ग इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। क्या औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया था? यानी औरंगजेब ने जो अपने अंतिम जीवन का जो अंतिम भाग बिताए थे यानी दक्षिण भारत में बिताए थे। ऑप्शन नंबर घ इसका will be the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर ख इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी 1906 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा कि 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो 1920 में जो आंदोलन होता है असहयोग आंदोलन हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि डांडे किस राज्य में स्थित है? तो इसमें से चार ऑप्शन देखने को मिलेगा आपका। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number ग यानी इसका राइट आंसर होगा यानी गुजरात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। लास्ट और अंतिम क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है इसमें से कि पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? इसका जवाब आपको देना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है गाइज। तो आप इस पीडीएफ को अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो मेरे साथ यानी व्हाट्सअप में आप संपर्क करें nine one six two zero five five zero nine zero, इस नंबर पे आप हमें लिख करके कहें कि हमें पीडीएफ चाहिए, ठीक है। तो आप अगर वीडियो का इस वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में, फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दिया ताकि आपका दोस्त को भी।